500 साल बाद बन रहा है दुर्लभ महासंयोग। एक जनवरी नए साल के दिन गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। नए साल की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो इस बार दोस्तों नए साल की शुरुआत बहुत ही शुभ योगों में हो रहा है। इस दिन अश्विनी नक्षत्र में कन्या लग्न और मेष राशि में नए साल की शुरुआत होगी। शिव नामक योग बनेगा, सिद्धि नामक योग, अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। इस बार एक जनवरी नए साल के दिन दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और जब भी दुर्लभ शुभ संयोग बनते हैं तो हर चीज़ में लाभ होता है, जीवन हमारा सरल हो जाता है, माता लक्ष्मी कृपा बनती है। तो नए साल के दिन जब इतने सारे शुभ योग बन रहे हैं तो अगर इन शुभ योगों में गाय को आप एक छोटी सी चीज़ खिला देते हैं तो पूरे साल धन की कमी नहीं रहेगी और जो लोग रोडपति भी हैं वो करोड़पति भी हो जाएँगे। जिनके जीवन में व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, नौकरी की प्राप्ति नहीं हो रही है, काम धंधा डाउन चल रहा है या फिर किसी प्रकार कोई दिक्कत चल रही है, पारिवारिक टेंशन, संतान की समस्याएँ, आपसी कलह, मतभेद की समस्याएँ और किसी न किसी प्रकार से चिंता मग्न हो रहे हैं, तो अगर आप सभी चिंताओं को दूर करना चाहते हैं, अपने साल को बेहतर बनाना चाहते हैं, माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि पूरा साल बेहतर हो और धन से भरा रहे, यानी कि पूरे साल किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो, तो निश्चित तौर पे एक जनवरी नए साल के दिन गाय को ये एक छोटी सी चीज़ जरूर खिला दें। इससे आपके घर में धन, बरकत और वैभव की वृद्धि होगी। माता लक्ष्मी कृपा हमेशा बरसती रहेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों नया साल बहुत ही शुभ होता है। नए साल के दिन जब हम शुरुआत करते हैं तो एक दूसरे से मिलते हैं, शुभकामनाएं देते हैं। कुछ लोग अपने दोस्तों को गिफ्ट वगैरह भी देते हैं। नए साल अगर हमारा जैसा शुभ होता है वैसा पूरा साल हमारा शुभ जाता है। नया साल अगर हमारा खराब हो जाए एक जनवरी के दिन तो पूरा साल खराब हो जाता है। इसलिए हमें जैसे दिन की शुरुआत में हम सुबह सुबह अच्छे करते हैं, पूरा दिन अच्छा जाता है, उसी प्रकार से जब नए साल की शुरुआत करते हैं और एक जनवरी के दिन हमारा शुभ जाता है तो पूरा साल हमारा बेहतर जाता है, यानी कि बहुत ही बेहतर से बेहतर अच्छे लाभ योग बनते हैं। जीवन में उपलब्धियां बनती हैं, कार्य क्षेत्र में लाभ होता है और कुछ भी जो परेशानियां हैं वो सारी परेशानियां दूर होती चली जाती है। तो इस प्रकार से आपको यानी कि नए साल के दिन आपको यानी कि एक छोटा सा उपाय करना है जो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ये बहुत ही चमत्कारिक और बहुत ही लाभकारी उपाय है। अगर आप नए साल के दिन ये उपाय कर लेते हैं, असरकारक उपाय, तो जीवन में धन संबंधी समस्याएं दूर होंगी और माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। दोस्तों गाय में सभी देवी देवताओं का वास होता है। गाय में 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। माता लक्ष्मी जी वास करती हैं, भगवान विष्णु जी वास करते हैं, महादेव, बजरंग बली, भोलेनाथ, हर कोई देवता वास करता है, गणेश जी वास करते हैं। तो नए साल के दिन आप गाय को जरूर एक छोटी सी चीज़ खिला दे। सबसे पहले नए साल के दिन क्या करेंगे, सूर्य उदय से पहले यानी ब्रह्म मुहूर्त में उठें।
नए साल के दिन कभी भी आप यानी कि ज़्यादा देर तक ना सोएँ, सूर्य उदय से पहले उठें और उठकर स्नान ध्यान करके नित्य कर्मों से निवृत्त होकर फिर आप पूजा पाठ ज़रूर करें, माता लक्ष्मी जी का स्मरण करें, माता लक्ष्मी जी की पूजा ज़रूर करें, माता लक्ष्मी को आप लाल पुष्प, लाल वस्त्र, लाल फल अर्पित करें। उसके बाद फिर आप क्या करें कि आप थोड़े से खीर बना लें। खीर बनाते समय आपको विशेष रूप से ध्यान रखें कि चावल की खीर बना सकते हैं या फिर आप चाहे तो साबुदाने की भी खीर बना सकते हैं। दूध से बनी खीर होनी चाहिए। तो खीर बनाने के बाद फिर आप क्या करें कि आप थोड़ा सा आटा ले लें और आटा लेने के बाद इस आटे को शुद्ध जल से गूंद कर इसकी एक रोटी तैयार कर लें। रोटी तैयार करके किसी पात्र में माता लक्ष्मी के सामने रख दें और जो आपने खीर तैयार किया है, इस खीर को आप माता लक्ष्मी को सबसे पहले भोग लगा दें। भोग लगा <clears throat> भोग लगाने के बाद माता लक्ष्मी जी को यानी कि इस खीर में से थोड़ा सा खीर निकाल कर इस रोटी में रख लें। जिस रोटी को आपने वहाँ पर पा, ए, किसी पात्र में रखा है, इस रोटी में आप थोड़ा सा खीर रख लें, थोड़ा सा गुड़ और थोड़े से उसमें आप यानी कि घी रखकर और ले जाकर गाय को चुपचाप खिला दे अपनी मनोकामना बोलते हुए। दोस्तों, नए साल के दिन यानी कि आपको एक रोटी तैयार करके और खीर भी आपको बनानी है और इस रोटी में खीर बना यानी कि रख लेनी है, थोड़े से गुड़ और घी रख के गाय को जाकर चुपचाप खिला देनी है अपनी मनोकामना बोलते हुए। रोडपति भी बन जाएँगे करोड़पति, गरीबी घर से कोसों दूर हो जाएगी, घर से निर्धन निर्धनता दूर हो जाएगी, घर में अमीरी छा जाएगी। हर तरह से चारों तरह से आपके धन आगमन के स्रोत बनेंगे। वृद्धि होगी, व्यापार में वृद्धि होगी, कार्यों में लाभ होगा, हर प्रकार से परेशानियाँ जो थी वो भी दूर होती चली जाएगी। धन व्यापार तेजी से चलेगा, कार्यों में चली आ रही परेशानियाँ दूर होगी, अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। अगर किसी प्रकार के कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे तो उन्हें पूरा कर सकते हैं, महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। अगर अभी तक कोई कार्य नहीं बन पा रहा था तो वो कार्य आसानी से बनता हुआ चला जाएगा, हर क्षेत्र में लाभ होगा, मनचाही सफलताएँ प्राप्त होंगी। बता दें कि आपकी आमदनी भी बढ़ जाएगी, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी, क्योंकि माता लक्ष्मी के पास गाय में होता है। दोस्तों, इस दिन आप चाहें तो आप एक रोटी ले लें, रोटी में गुड़ घी अभी आप डाल के यानी खिला सकते हैं और काले तिल, ध्यान रखिएगा, अगर काले तिल और गुड़ घी के लड्डू बनाकर रोटी में रखकर गाय को खिला दें तो माता लक्ष्मी खिंची चली आती हैं और घर में सुख सुविधा की प्राप्ति होती है, कभी भी धन की कमी नहीं होती। गौ माता को आप साल के पहले दिन एक जनवरी के दिन उनकी पूजा आराधना करें, उनकी आराधना करें, उनके चरणों को प्रणाम करें और एक जनवरी के दिन गाय के पैर से अपने दाहिने हाथ से मस्तक पर जरूर छुएं और दाहिने पैर के नीचे के धूल अपने मस्तक पर छुएं, इससे आपके जो सारे पाप रोग दोष हो गए वो नष्ट हो जाएँगे।
क्योंकि गाय बहुत ही शुभ होती है। नए साल के दिन अगर आप गाय को अपने घर की पहली खुराक खिला देते हैं, ध्यान रखिए दोस्तों, नए साल के दिन एक जनवरी के दिन आपके घर में जो पहली रोटी बनेगी वो गाय के लिए बनेगी। इसलिए पहले दिन एक जनवरी नए साल के दिन गाय को आप यानी कि घर की पहली रोटी ज़रूर खिलाएं। हो सके तो उसमें आप थोड़ा सा काला तिल, थोड़े से गुड़ घी डाल के ज़रूर खिला दें, थोड़े से हल्दी भी डाल के खिला दें। हल्दी ज़रूर डाल दीजिएगा। जब भी आप रोटी खिलाइए तो उसमें हल्दी, गुड़, घी और थोड़े से चाहें तो काले तिल भी डाल के खिला सकते हैं। या फिर आप चाहें तो गाय को एक मुट्ठी घास ले लें, एक मुट्ठी घास में आप एक रोटी रख लें, थोड़ी सी हल्दी रख लें, थोड़े से घी और थोड़े से काले तिल रख के गाय को चुपचाप ले जाकर खिला दें। इससे घर की सारी नेगेटिविटी दूर होगी, घर में यानी कि आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, व्यापार में वृद्धि होगी, माता लक्ष्मी खुशी चली आएगी, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। दोस्तों, नया साल जब हमारा शुभ होता है, बेहतर जाता है, तो पूरा साल बेहतर होता है। इसलिए गाय को नए साल के दिन जरूर आप अपने घर की पहली रोटी खिलाएं। ऐसा करने से जीवन में लाभ होता है, धन संपन्नता में वृद्धि होती है, कार्य में चली आ रही परेशानियां दूर होती है, जीवन में भी आपको कई तरह के लाभ मिलते हैं और जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, वो दूर होती चली जाती है। लाभ की स्थिति बनती है, व्यापार में वृद्धि होती है, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होता है और ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से आप ये उपाय जरूर करें, इससे आपको लाभ देखने को मिलेगा, आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, कार्यों में चली आ रही परेशानियां भी दूर होती चली जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही अगर अच्छी लगी है तो कमेंट में ज़रूर लिखेगा जय माँ लक्ष्मी, और इसे अपने दोस्तों के बीच, यारों के बीच, रिश्तेदारों के बीच अधिक से अधिक पहुंचाने की कोशिश करिएगा। और इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।